तो हलो नमस्तिया स्टार्गों सश्यकार केम छो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिंदेगी का बिग बॉस शुरू हो गया है कि सब घर में बैठें लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैहां पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी होगे कि मेली निए हम सब की ये करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले एसा रगा के फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक्डाउन हुआ जब लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीविस हो गया है क्योंकि यहां अब पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अमी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम लेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वेजटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेड़ दूर गाओं में बेजा राशिन घरीदे के लिए तो आचकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था किया कि पुलीस वाले से बात करते हुए उन्हें ने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वाले काम से कि लिए मास पैनो तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्हें किया आए उन्हें यह कहानी बयान की और मैंने से कहा कि यह जो कि आपको मना किया गया था करने क लिए यह आपने किया और रहाइदी बेवकुफी की चीज़ की अब दिमाग से निकल गया है सोचा के बात कर रहा हूं तो मुझ दिखा के बात करूं जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको यह बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो म इस ही पॉजिटिव पेशिन्ट के दिमाग में एक नेगीटिव थाउट आजाना एक उसका सउयंदे खो देना खोब खो देना बहुँसे बरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है उसका दुख ना समझ ज़ना वो आंटि इंसानियत है जो पॉजिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिफ हो जाएंगे ये गैरंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देगे खांदान से महुले को महुले से शहर को शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट में कि बाहर मत जाओ सोशल का तरह में रहा है तो दोस्त्यारों से ना मिलो आइसोलेशन में रहो घर में रहो परिवार के साथ रहो परिवार के साथ भगण पडुशारो इस occirin नए हैं हम सब के लिए नमाज पड़ना कर पे पर आ तब कश माघ करनी था क करो बच्वर न ये सीगादा के भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सबको है लेगन क्या कोई मनना चाहता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को, इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो Starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता, तुम्हारे बुज़र्ग जिन्होंने तुम्हें बाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ, पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना, डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं, उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो, जो कि गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगटिव सोच रहे हैं पॉजिटिव सोच रहे हैं अगर आपके आक्शन सही होते हैं तो यह लॉकडाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं गुरूप्स में दोस्तियार हैं जहार ना किसने रोका है खाने पीने का सभाल लेंगे जाओ घर तुरनता जाओ आजाओ पास में जाओ किसने रोका हैập मास पहनो क्लो यह यह पेंओ अकेले जाओ गवर्मिन ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे ह किसके लिए काम कर रहे हैं आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोटने के लिए नहीं करोना वाइरस को भैलने से रोकने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उन्च नीच जातबात अमीर गरी चोटा बड़ा कम उमर हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की डूटी है, वो निभार हैं और आपकी डूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पर बैठे और वो भी आप नहीं निभार हैं मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूँ जो घर के भार कभी नहीं निकलते थे जब से ये बोला गया है कि घर से बाहर मत निकलो उन्होंने निकलना शुरू कर दिया है, कमाल है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, पुलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं, नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रही हैं ऑर बैंक में बूर्ब कर रहे हो जिसके वज़रे से आप अपने F&M और अपने अकाउंट सो पैसे निकाल रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी वी जान को खत्रे में दाज हो वाले हो एउshift जी कमाल एई अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और फुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमाख में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते हैं कि परिवार गुजर जाने से बेटर है कि ये बिना खाये पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी भैली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पर लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खताम हो लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े ताकत वरवाब बड़े भाद वरवाब कि इतने बाद वर इतने ताकत वरवाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उनकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आपने क्यों आप यम्राज और मलेकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इनन इल्ला है और राम नाम सकते है पढ़ना चाहते हो अर भात के दो पहलू होते हैं जिसकी भी दो ही एए एक पहलू ये है कि हम सब रहें दूसरा पहलू ये है के कोई ना रहे है आपिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना पहले और दुआ करो के वो नौबत ना आए जहापर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए तन्यवाद